Hello friends, Neighbor Sunshine ये एक Oscar winning short movie इस वीडियो में आपको आज में explain करने वालो ये बहुत ये अच्छी movie है और एक lesson के साथ आती है जो जली शुरू करते है movie स्टार्ट होती है और हमें एक apartment काई गई है यहां mother और father होते है इन्हें बहुत सारे बच्चे होते है जब बहुत रात हो जाती है तो बच्चों ने दिन बार जो भी मेस की थी ये सब mother साफ करी होती है फादर बच्चों को सला कर वापस आ जाता है ये दोनों फिर अपने dinner table पर relax होने के लिए बेटते है इनकी dinner table के पास एक बड़ी सी window होती है इस window से वो दूसरे building की windows देख सकते है जब इस window से वो देखते हैं तो वहाँ उन्हें एक couple दिखता है एक दूसरे के साथ intimate हो रहे है mother कहती ही कि ये क्या कर रहे है मैं नहीं देख सकती है और वो interested हो जाती है और देखने लग जाती है फादर भी बहुत ही interest से देख रहा होता है तो वो कहती ही कि drool करना बन करो वो बोलती कि क्या इन्हें पता भी नहीं है कि हम सब ये देख सकते है फादर कहता है कि वो अपने apartment का inauguration कर रहे है हमें light burn कर देनी चाहिए ये भी उसे कहता है मदर कैती कि हम तो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे है हमें क्यों light burn करने है वो अपना mind change कर दिये है और light burn कर वो ही बेट जाती है अब हमें दिखता है कि थोड़े दिन गुजर चुके है मदर अपने बच्चों को बाहर गुमा कर लाती है और फेस से घर आती है जो फादर होता है वो खिड़की में बेट कर ही अपना काम कर रहा होता है मदर और फादर की यहां fight हो जाती है वो कहती है कि तो हमेशा उन्हें ही देखती रहते हो इन दोनों में insecurities होती है इन्हें बच्चे हो चुके यह 30 में है तो एक दुसरे के साथ वो इतना जादा connection नहीं बना पाते है मदर उस पर चीट कर बोलती है कि तुम घर में कुछ भी ध्यान नहीं देते बच्चो का सब खयाल वगिरा भी मुझे ही रखना पड़ता है उन्हें बाहर भी मुझे ही लेकर जाना पड़ता है तुम सिर्फ अपनी दुर्बिन लेते हो और किड़की से जागते रहते हो फादर ने उसकी बर्ड़े के लिए दुर्बिन मंगवाई होती है फादर कहता है कि सिर्फ मैं ही नहीं हूँ जो उन पर हमेशा ध्यान रखता है तुम भी हमेशा उन्हें देखती रहती हो अब वो कपल पर चिट गई होती है वो कहती है क्या इन्हें कर्टन्स के बारे में नहीं पता है या कोई उन्हें देख सकता है इनकी भी इन्हें शब नहीं है हमेशा है पार्टी करते रहती है यह भी मदर फादर देखते है इनने भावत ही जेलस मेहसूस होता है इनकी जो लाइफ है यह बहुत ही स्टेबल है अपने बच्चे है इनकी फैमिली है पर फिर भी इनहें अपनी जो ट्रेंटी से जिस तरह से वो एंजवा करते थे उस तरह से वो कभी भी एंज़ा नहीं कर पाते इससे उन्हें दूख होता है फादर फिर मदर को पास बुलाता है उसे हाग करता है जब इनके घर क्रिस्मस भी होता है तो फिर भी यकी बहार नहीं जापाते है गर कोई डेकोरेट कर रहे थे है और जैसा इनका रूटिन होता है ये रात में इनने सब को साफ अगरा करना पड़ता है इसी तरह से मदर आज साफ भी कर रहे होती है मदर फिर से नेबर के याँ देखती है तो वहाँ पार्टी चल रहे होती है नेक सिन में हमें ये फैमिल ब्रिकफास करती है ये देख रहा होता है अब ये जो फादर है ये नेबर्स पर हमेशा नजर नहीं रखता जब रात होती है तो मदर को ही लगता है कि उसे देखना चाहिए ये नेबर क्या कर रहे है ये फादर की दुरभीन ले थी है उसे देखने लग जाती है इस wife ने अपने husband को कहा था इतों ही responsibility लेनी चाहिए अपने बच्चों को घुमा कर लाना चाहिए तो उसका husband अब यही कर रहा होता है वो बहार जाता है और अपने बच्चों को camper लेका जाता है अब वो खिड़गी के पास भी नहीं दिखता आज जब रात हो जाती है तब मदर को नीन नहीं आ रही होती है वो फिर बैलकनी में जाती है और फिर से अपनी दूर्बिन से देखने लग जाती है वो देखती है कि जो उसके neighbors है उसकी जो wife है वो अपने husband को console कर रही है यहाँ कुछ प्रावलम हो चुका है वो उसके लिए थोड़ा सा वरी करता है थोड़ा वक्ट जब गुजर जाता है तो मदर फिर से खिड़के से जाक कर देखती है उससे फिर दिखता है कि जो neighbor है उसके बाल जड़ चुके है उसे मिलने के लिए उसके mother और फादर आये है वो पेड़ पर होता है वो अपने neighbor के लिए वरी करती है राद में फिर एक बार जब वो खिड़के से देखती है तब उसे मालूँ होता है कि जो neighbor था वो मर चुका है neighbor की wife रो रही है इसे बहुत ही बुरा लगता है और अगली building में वो देखने के लिए चली जाती है neighbor की body hospital में जा रही होती है neighbor की wife जो थी है उसके पास ही आ जाती है mother उसे console करना चाती है उसे बोलना चाती है उसे कुछ बोलनी पाती तो neighbor की जो wife होती है वो ही बोलती है मैं तुम्हें चांदती हूँ हमारे apartment से तुम्हारी apartment दीखती है तुम वही हो जिसके तीन बच्चे है तुम्हारा husband है वो कहती ही कि तुम्हें आजब लगेगा पर में और मेरे पती हम दोवना हमेशा तुम्हें देखते रहते थे तुम्हारे बच्चे बहुत ही cute है तुम्हारे जो family है ये कितनी बड़ी आए अब ये neighbor की wife रोने लग जाती है और mother उसे सहारा देती है रात में हमें mother घर पर दिखाए गई है और अब अपनी family के बारे में एक नया perspective मिल चुका है हमेशा दुसरी के life में जागते हमारे पास जो है वोसे हम appreciate नहीं करते एक beautiful message ये movie देकर जाती है जो neighbor थे उन्हें लगता था कि उनकी भी इतनी अच्छी family होनी चाहिए क्योंकि उनके पास family नहीं थी जो mother and father थे उन्हें जो freedom neighbor के पास था वो नहीं था और फिर से जैसे वो 20s में थे वैसे नहीं जी सकती थे उनकी life stable हो चुकी थी पर कभी कभी उने भी मजा करना था ये दोनों एक दूसरे से जलते थे पर अपनी life कितनी perfect है एक दूसरे को कभी पता नहीं था जब neighbor मार चुका है तो mother को अपना या perspective मिल जाता है कि उसके पास जो है वो कितना valuable है best lesson के साथ ये movie end हो चाती है इस बार मैंने एक नया experiment किया है इसमें मैं short movies को explain करना चाता हूँ अगर आपको और भी ऐसे वीडियो चाहिए होगी तो please comment में बता दीजेगा यानि कि मैं और भी short movies पर वीडियो बनाता रहूँ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो please इस वीडियो को like कर दीजे बहुत सारी movies में लेकर आता रहता हो तो इसलिए आप subscribe भी कर दीजेगा bell notification icon भी दबा दीजे इननी कि आप कुछ भी miss ना कर पाए हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और अब अपने आपका खैल रखें